नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट आपका गाइड ujjwal बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने channel guide4Tech ujjwal में। दोस्तों एयरटेल ने हमें फ्यूचर दिखा दिया है। जी हाँ, 5G टेक्नोलॉजी अपनी दिखा दी है और आप कह सकते हो एक्सपीरियंस करा दिया है कि जो फ्यूचर होने वाला है वो कैसा होने वाला है 5G के साथ में। जी हाँ, क्या है पूरा अपडेट, बहुत जल्द यहाँ पर लॉन्च कर रहा है एयरटेल अपना 5G। कब तक लॉन्च हो जाएगा इस वीडियो में बताऊंगा, जाने के लिए बने रहेगा, वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए जान लेते हैं। दोस्तों अगर हम बात करते हैं एयरटेल की, तो एयरटेल और जियो में काफ़ी ज़्यादा टक्कर रहती है कि कौन यहाँ पर सबसे ज़्यादा बेस्ट अपनी जो है वो सर्विस दे रहा है, आप कह सकते हो प्लान्स दे रहा है हर चीज़ के मामले में कि इंटरनेट यहाँ पर नेटवर्क किसका बेस्ट है, बेटर है या बेस्ट है। अब अगर बात करते हैं एयरटेल ने आखिर में ऐसा क्या कर दिखाया है, तो एयरटेल ने दोस्तों एक इवेंट रखा और उस इवेंट में वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जो इन्फ्लुएंसर हैं या जो कह सकते हो यूट्यूब वीडियोज़ बनाते हैं उनको बुलाया और वहाँ पर एक्सपीरियंस कराया और हमें दिखाया फ्यूचर कैसा होने वाला है 5G के साथ में। जी हाँ, एयरटेल ने लाइव डेमोन्स्ट्रेशन वहां पर हमें दिखाया कि 5G जब वहां लॉन्च करेंगे तो उस 5G जो आप कह सकते हो सर्विस होने वाली उससे क्या-क्या बेनिफिट देखने को मिलेगा और जो Airtel 5G जो लॉन्च करने वाला है उसमें आपको क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलने वाली हैं। काफ़ी ज़्यादा अलग-अलग तरीके से लाइव डेमोन्स्ट्रेशन किया गया। तो पहले मैं बता देता हूँ कि एयरटेल यहाँ पर, अ, क्या मतलब ला रहा है अपने 5G के साथ में। तो 5G जब लॉन्च की जाएगी दोस्तों, जो सर्विस अब लॉन्च किया जाएगा तो यहाँ पर जो Cloud Gaming है हमें वहाँ पर ही बहुत ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। मतलब हमें जो हैवी हैवी गेम्स हैं वो हमें अपने डिवाइस के अंदर इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, वो कहीं क्लाउड स्टोरेज में वो गेम सेव हो जाएंगे और हम जस्ट उन्हें प्ले कर पाएंगे बहुत ही लो लेटेंसी के साथ में। क्योंकि जब हम अपने डिवाइस में अपने मतलब जो गेम होते हैं हैवी उन्हें इंस्टॉल करते हैं तो वहाँ पर लेटेंसी की हमें प्रॉब्लम देखने को काफ़ी ज़्यादा फेस करनी पड़ती है, जिससे कि हमें उतनी बेहतरीन एक्सपीरियंस हमें उस गेम के अंदर नहीं मिल पाता है। बट जब ये लॉन्च कर दिया जाएगा 5G और जब हम Cloud Gaming कर पाएंगे एयरटेल के 5G के साथ में, तब हमें जो वहाँ पर गेमिंग एक्सपीरियंस है वो भी बहुत बेहतरीन मिलने वाला है और हमें जो कह सकते हो गेम्स को भी इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा। ऐसे ही दोस्तों वीआर गेमिंग को भी लेकर वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें दिखाई गई, ड्रोन्स को भी लेकर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें दिखाई गई कि ड्रोन्स जब मतलब फ्लाई करेगा तो वो लाइव आपकी फुटेज को वहाँ पर शो कर पाएगा। तो ऐसी बहुत सी चीज़ें को वहाँ पर दिखाया गया और कैसे हम मतलब 5G का जो फ्यूचर में है उसे हम यूज़ कर सकते हैं। इतना ही नहीं, हेल्थ केयर में भी अगर बात करें, मेडिकल चीज़ों में भी बात करें तो वहाँ पर 5G का काफ़ी ज़्यादा प्रयोग होने वाला है। या आप कह सकते हो लर्निंग को लेकर अगर हम बात करें या कॉलेजेस में बात करें या स्टूडेंट्स के एजुकेशन के पर्पज़ से अगर बात की जाए तो 5G बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। तो एयरटेल ने ये सब हमें शो कर दिया। और अगर बात करें तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी चीज़ें ये निकल के आई हैं कि एयरटेल जब भी अपनी 5G सर्विसेज लॉन्च करेगा तो वो 4G के आसपास ही प्राइस की होने वाली है। मतलब ऐसा नहीं, पहले हम सोच रहे थे कि 5G जब लॉन्च किया जाएगा तो 4G से बहुत महंगा होगा 5G, बट ऐसा नहीं है, अभी जो आप 4G के प्रीपेड प्लान्स पे कर रहे हो उसके आसपास ही यहाँ पर जो 5G के प्लान होंगे वो रहने वाले हैं, ऐसी खबर निकल के आ रही है जो टैरिफ के प्लान्स होने वाले हैं। वही अगर बात करते हैं जब 5G रियल वर्ल्ड में लॉन्च किया जाएगा, क्योंकि अभी तो इन्होंने इवेंट में शो किया है और सब कुछ अपने आप कह सकते हो एक दायरे में रहकर किया है, बट जब ये आप कह सकते हो सभी कस्टमर्स के लिए अवेलेबल कराया जाएगा तो जो एक्सपेक्टेड स्पीड बताई जा रही है जो रियल वर्ल्ड में मिलेगी Airtel 5G की, वो 200 से 300 एमबीपीएस तक की स्पीड बताई जा रही है, जो कि बहुत बड़ी बात है, इंक्रेडिबल होने वाला है हर चीज़, ठीक है, क्योंकि हमें आदत है वही केबीपीएस और 1 एमबीपीएस और 2 एमबीपीएस की, 200 से 300 एमबीपीएस मिलेगा तो क्या कहने। इतना ही नहीं, बताया जा रहा है कि जब एयरटेल जो अपना जो 5G सर्विस है वो लॉन्च करेगा तो सबसे पहले लॉन्च करेगा। जी हाँ, एयरटेल ये भी कह रहा है कि जब अपनी वो सर्विस लॉन्च करेगा तो सबसे पहले यहाँ पर एयरटेल की जो 5G सर्विस है वो लॉन्च होने वाली है। सो दोस्तों ये सब जो एयरटेल कर रहा है वो कहीं ना कहीं दर्शाना चाह रहा है कि जो एयरटेल है वो पूरी तरीके से सक्षम है अपनी 5G सर्विसेज को लॉन्च करने के लिए, बस वो वेट कर रहा है। जैसे ही आप कह सकते हो 5G spectrum का ऑप्शन हो जाएगा मई में, वो होते ही वहां पर जो है वो Airtel 5G अपनी सर्विसेज जो है वो लॉन्च कर देगा। 2022 में तो होने ही वाली है, बट बताया जा रहा है कि 2-3 मंथ में आपको 5G की सर्विसेज जो है वो देखने को मिल सकती हैं। इतना ही नहीं, जब 5G लॉन्च होगा तो फ्यूचर जो हो जाएगा video entertainment का बहुत ही इमर्सिव होने वाला है 5G के ऊपर। और आपको बताना चाहूंगा 200 से 300 जो एमबीपीएस स्पीड बताई जा रही है वो बहुत ज्यादा होती है अगर देखा जाए रियल वर्ल्ड में, ठीक है, अगर सभी यूजर्स को इतनी मिल पाएगी। होप फॉर द बेस्ट, देखते हैं एयरटेल हमारे लिए क्या लेकर आता है और Airtel 5G अगर पहले लॉन्च कर देता है तो हमें तो 5G पहले चाहिए, अब चाहे एयरटेल लाए या जियो लाए उससे मतलब नहीं, बट जो 5G सर्विसेज हो वो बेस्ट होनी चाहिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करेगा, शेयर करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा, क्योंकि मैं रोजाना ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूँ। फिलहाल के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, अपना ख्याल रखिएगा।